हाई फ्रेंज इत्स अमीरी और समीज ग्रीव में आपका स्वागत है दोस्तों आज इस वीडियो में आपको टॉप 5 लैप्टॉप बताने वाला हूँ जो आप 40,000 प्राइस टेक के अंदर पचेस कर सकते हो इन जून 2020 यह काफी डीटेल वीडियो है जिसमें मैं सारे इस लिए और यह सारा डेटा जो है यह मैंने हर एक कंपनी के टेकनिकल एक्सपर्ट से कॉल करकर करकर कंफर्म किया है और दोस्तों अगर आपको पर्चेस करना इन में से किसी एक लैप्टॉप को कंप्लीट वीडियो देख लीजिए गा और इसके बाद दोस्तों इन सारों कि मैंने पर्चेस लिंक्स दिस्क्रिप्शन में दे दी है और आसे आप उन्हें चेक कर सकते हो बिफो सब्सक्राइब कुछ इंपोर्टेंट पॉंट्स आपको क्लियर कर दू फर्स्ट इस गाइज यह जो सारे लैप्टॉप इस लिस्त में फीचर हो रहे हैं उनमें कुछ स्टार्ट करेंगे विद नमबर 5 लाप्टॉप यह एसर का एसपार 5 यह 15.6 इंच वाल मॉडल है इसमें आपको फुल एडी लेडी डिस पर मिलता है विद नेरो बेजल ऑन त्री साइट्स रम इसमें आपको ऑनबोड 4GB की मिलती है विची सोल्डर्ड उसके साथ अपको ए यह यह 5400 rpm पर रेटेट है विची सलो होने वाली है बट इससे अपको अप्ग्रेड कर सकते हो विट शाटर्ड ट्री एससदी इससे अपको 600 Mbps तक की स्पीड मिल जाएगी तो यह ड्रॉबग आपको नोट करना है बात करें इसके फिजिकल असपेक्ट की तो इसमें आपक की पोर्ट मिलता है for the data transfer इसके opposite side पर दोस्तो अपको एक USB 2.0 का port मिलता है and finally अपको एक 3.5 mm का combo jack मिलता है for audio listening and recording the voices यहाँ पर दोस्तो नोट करना ही इस laptop में कोई भी SD card का slot नहीं दिया जाता so that is one of the drawback that you get in this laptop keyboard दोस्तो आप देखोगे तो आपको यह full-fledged keyboard मिलता है with the number pad so office productivity के लिए काफी बढ़िया रहे गा है laptop unfortunately guys इसमें कोई भी backlit option नहीं है so that is the drawback connectivity की बात करें तो इसमें Bluetooth 5.0 built-in आता है साथ ही में Wi-Fi 6 मिलता है so latest technology दोनों भी aspect में आपको मिलती है software की बात करें inbuilt आपको Windows 10 Home built-in मिलता है for the lifetime साथ ही में आपको MS Office Home or Student Edition built-in मिलता है which is also the lifetime version finally दोस list और battery backup भी दोस्तों इसमें आपको 5-6 घंटे तका easily मिल जाएगा which is also the highest among all the laptops in this list next on the list is HP notebook 15s यह आपको 39,900 में मिल जाएगा इसमें भी दोस्तों अपको full HD LED display मिलता है with 3 bezels on the 3 sides RAM भी इसमें built-in आपको 4 GB का मिलता है but guys इसमें आपको 2 slot मिलते है for the RAM expansion so maximum 16 GB तक expand कर सकते हो dual channel option ही मिलता है but guys यह 512 GB की NVMe SSD है PCIe slot only so guys इसकी जो spirit है यह पाच गुना जादा होती है compared to the SATA SSD so that is also an advantage you get here physical aspect के बाद करें इसके guys तो रेफ साइड में आपको charging port मिलता है उसके ठीक साइड में आपको 2 USB 3.1 के ports मिलते है on the right hand side आपको HDMI slot मिलता है एक USB Type-C port मिलता है for the data transfer on the far end आप आपको 3.5 mm का jack मिलता है that is mic and the audio combined and finally आपको SD card slot मिलता है यहां पर दोस्तो आपको RJ45 का jack नहीं मिलता so यह बात आपको note करनी है बात कर रहें दोस्तो keyboard की तो यहां पर भी आपको full-fledged keyboard मिलता है number 5 included है which is very helpful for the productivity but again guys इसमें आपको कोई भी backlit option नहीं मिलता बात करें दोस्तो इसमें connectivity की तो Bluetooth 5.0 वला version मिलता है बट Wi-Fi में भी आपको 5.0 वला version ही देखने को मिलेगा 6th version अभी तक इसमें नहीं है so अपफ़ेस की बात करेगा इसमें आपको Windows 10 Home built-in मिलता है इसके अलाओ दोस्तो Microsoft Office आपको इसमें मिलता है बट वो trial version है 37 दिनों तक क करें with my personal experience with the HP तो मैं कहूंगा आपको maximum शार से 5 गंटे तक की battery backup इसमें से मिलेगी in the ideal scenario No.3 on the list is the Lenovo IdeaPad Slim 3i यहाली में दोस्तो लाउंच हो है laptop यह 14-inch वाला model है Full HD LED display मिलती है इसमें भी आपको narrow bezels है on the three sides दोस्तो यह अकेला laptop है इस list में जिसमें आपको 8GB की RAM inbuilt मिलती है जिसमें से 4GB जो है वो soldered है onboard memory है और 4GB की एक stick मिलती है आपको जिसे आप upgrade कर सकते हो replace कर सकते हो 8GB की stick के साथ maximum 12GB तक यह support करता है storage की बात करें तो guys एकी option इसमें भी मिलता है 256GB की SSD इसमें मिलती है PCIe NVMe type है आपको काफी आच्छी speed इसमें से मिलेगी इसे आप obviously replace कर सकते हो विदा higher capacity SSD ports की बात करें तो left side में आपको सबसे पहले charging port मिलता है उसके tick side में आपको HDMI का एक port डेकने को मिलेगा next to it are the two 3.1 USB port और आपको एक USB 2.0 का port मिलता है on the opposite side आपको एक SD card slot मिलता है उसके tick side में एक 3.5 mm का jack है which is the combo jack इसमें भी दोस्तो कोई भी RJ45 का jack नहीं मिलता so that is also a drawback connectivity की बात करें guys तो इसमें आपको latest Bluetooth 5.1 version मिलता है which is the best among the list और दोस्तो इसमें Wi-Fi 6th version मिलता है software की बात करें guys तो इसमें आपको Windows 10 Home मिलता है built-in for the lifetime version साथी में MS Office भी आपको lifetime version मिलता है guys यह मैंने confirm किया है with the technical expert keyboard दोस्तो आप यहाँ पर देखोगे तो यह full-fledged keyboard नहीं है आपको यहाँ पर number pad नहीं मिलता और दोस्तो यह back lid भी keyboard नहीं है so that is also a drawback अगर आप इसे productivity के लिए consider करना चाहते हो तो उसके पर दोस्तो बात करेंगे हम इसके extra feature की तो इसमें आपको एक privacy shutter मिलता है for the webcam जो आप manually open और close कर सकते हो इसके आलवा दोस्तो आपको इसमें Dolby audio मिलता है जो की काफी बढ़िया quality का है इसका weight जो है आपको 1.6 kg मिलता है which is the second lightest in this list finally दोस्तो बैटरी backup की बात करें तो इसमें आपको 35Wh की battery rated मिलती है इन्होंने claim कि है साढ़े साथ गंटों तक यह backup देगा but दोस्तो विद माई experience मैं कह सकता हूँ यह maximum आपको 4 साढ़े 4 गंटे तक कही backup देगा in the real world test नंबर 2 on the list is the Dell Vostro 15 यह आपको 40,000 की आसपास मिल जाएगा to be specific 39,900 इसके price चल रही है यह 15-inch model है जिसमें आपको 15.6-inch की full HD LED display मिलती है RAM इसमें आपको inbuilt 4 GB का मिलता है but इसमें आपको 2 dedicated slot मिलते है जिसकी मदल से आप जो inbuilt RAM है उससे swap कर सकते हो 88 GB की 2 sticks लगा सकते है maximum RAM supported 16 GB की है storage जो है इसमें आपको hybrid storage मिलता है 256 GB की SSD PCIe इसमें inbuilt मिलती है इसके साथ आपको 1 TB की HDD मिलती है which is rated at 7200 RPM so guys यह एक backup support काफी बड़ी आपको मिलता है and the best in this list physical aspect की बात करें guys तो इसमें आपको 2 USB 3.1 के port मिलते है एक USB 2.1 का port है उसके बात guys आपको एक SD card reader का slot भी मिलता है एक VGA port है HDMI port है RJ45 भी port इसमें आपको मिलता है power jack के अलावा guys इसमें आपको headphone jack मिलता है which is the combo port इसमें आपको कोई भी type C USB port नहीं मिलता so please note that keyboard की बात करें guys तो इसमें आपको full-fledged keyboard मिलता है number pad के साथ आता है बड़ इसमें कोई भी backlit का option नहीं है connectivity का आथ करें दोस्तों तो इसमें आपको Bluetooth का 4.2 version मिलता है और Wi-Fi जो है guys ये 5 version है 6th version इसमें आपको नहीं मिलता software की बात करें तो इसमें आपको Windows 10 Home built-in मिलता है for the lifetime उसके बात Macfee का आपको 15-month का subscription free मिलता है इसके साथ ही and guys आपको MS Office का 30-day trial version इसमें मिलता है एक इसका feature की बात करें guys तो इसमें आपको जो keyword मिलता है वो spill resistant है तो normal अगर water droplets इस पे गिरते है तो कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी finally दोस्तों बात करें इसके battery backup की तो इसमें आपको 42Wh की rated battery मिलती है and considering my experience with Dell guys इसमें से maximum आपको 4 गंटे तक की battery backup मिलेगी in the ideal scenario and finally guys number 1 on this list is Asus VivoBook 14 guys यह सबसे सस्ता laptop है in this list और सबसे जादा feature भी इसी में मिलते है यह 36,000 में आपको मिल जाएगा on the online store यह 14-inch model है जिसमें आपको 14-inch की full HD LED display मिलती है with the narrow bezels on the three sides RAM की बात करें guys तो इसमें आपको 4 GB की onboard memory मिलती है which is soldered एक stick आपको मिलती है जिसकी मदद से आप expansion कर सकते हो up to 8 GB so total इसमें से आप 12 GB की RAM यूज कर सकते हो at a time storage में guys इसमें आपको built-in एक ही storage मिलता है but option आपको यहाँ पर 2 दिया जाता है built-in guys 256 GB की SSD M.2 इसमें NVMe type fitted है इसके अलावा SATA 3 का port दिया जाता है जो की empty है आप चाहे तो इसमें HDD लगा सकते हो या फिर SATA 3 support करनी वाली SSD लगा सकते हो you can choose whichever option you want ports की बात करी guys तो सबसे पहले left side में आपको यह charging board मिलता है उसके tick side में HDMI का port है next to it is USB 3 port उसके tick side में आपको type C USB port मिलता है for data transfer finally on this side आपको एक 3.5 mm का combo jack मिलेगा opposite side में guys आपको एक USB 2.0 का jack मिलता है उसके tick side में आपको एक micro SD card slot मिलता है यहाप और दोस्तों आपको सिफ RJ45 का jack नहीं मिलता rest all are present in this laptop keyboard की बात करें guys तो इसमें आपको full flashed keyboard नहीं मिलता इसमें आपको number bad missing है but guys यह एक ही ऐसा laptop है इस list में जिसमें आपको backlit keyboard मिलता है so please note that connectivity की बात करें guys तो इसमें आपको Bluetooth का 4.2 version मिलता है और Wi-Fi का 5th version unfortunately इसमें Wi-Fi 6 और Bluetooth 5 नहीं है extra features की बात करें guys तो इसमें आपको fingerprint sensor मिलता है which is the only one in this list इसके बात guys आपको one touch hello login का support मिलता है webcam इसका 720p resolution का आता है Alexa का voice recognition इसमें supported है and guys यह सबसे lightweight laptop है इस list का सर्फ 1.5 kg इसका weight है finally बात करें दोस तो battery backup की तो इसमें 37Wh की battery rated है fast charging guys यह support करता है 49 minutes में guys यह 60% charge होने का claim करता है मेरा जो experience है with Asus laptop में कहूंगा उसके basis पे maximum आपको battery backup जो है चार से पाच घंटे तक मिलेगा in the ideal scenarios so guys that was it from today's video उमित का तो आपको वीडियो पसंद आया होगा if yes then please this video लोग लाइक करें जाज़ा जाज़ा शेर करें कोई bit out हो आपको तो comment आप कर सकते हो अगर आप इस चैनल पर नहीं हो